हैं Cellular injury. ठीक है, अब मैं डेफिनेशन स्टार्ट करता हूँ cellular injury की, कि क्या होती है cellular injury. फर्स्ट है, cell injury is defined as the effect of a various of stress due to etiological agent a cell encounter resulting in changes in cell external और इंटरनल एनवायरनमेंट। देखो, cell injury define as the effect of a various stress. जो वेरियस स्ट्रेस मैंने आपको बताया, अलग-अलग स्ट्रेस हो सकते हैं, जैसे कि हाइपोक्सिया हुआ, इस्कीमिया हुआ, या फिजिकल चेंजेस हुआ, या फिजिकल इंजरी हुआ, या कोई भी केमिकल इंजरी हुआ, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, सेल एनकाउंटर हो रहा है और सेल के अंदर चेंजेस हो रहे हैं। कौन कौन से सेल का जो इंटरनल और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के अंदर चेंजेस हो रहे हैं वो किसको लीड करेगा, cellular injury को, जो due to the aetiological factor, जो अलग-अलग ईटियोलॉजिकल फैक्टर जैसे कि मैंने आपको बताया था अभी, हाइपोक्सिया हुआ, इस्केमिया हुआ, फिजिकल इंजरी हुआ, या कोई भी स्ट्रेसर कंडीशन हुई जिसकी वजह से सेल क्या कर लेगी, अपना इंटरनल और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट चेंज कर लेगी, या जो नॉर्मल फंक्शनिंग है वो क्या होगी, चेंजेस हो जाएगी, उसको अपन क्या बोलते हैं, सेल इंजरी, कोई भी पैथोलॉजिकल कंडीशन की वजह से। ठीक है, कोई भी डिजीज कंडीशन की वजह से सेल के अंदर होने वाला चेंजेज कौन कौन सा, एक्सटर्नल और इंटरनल, वो किसके अंदर आएगा, cellular injury के अंदर आएगा। Cell damage occur as a result of an adverse stimuli which disturb the normal homeostasis of the body affected cells, of the affected cells. अब देखो इसके अंदर दो चेंज नई चीज़ें आई हैं, disturb the normal homeostasis of the affected cell. अब डिस्टर्बेंस इन द नॉर्मल, तो नॉर्मल, अब देखो हीमियोस्टेसिस क्या होता है, हीमियोस्टेसिस एक कंडीशन होती है, a state of internal physical and chemical condition maintain by living system. देखो ये एक कंडीशन होती है, जैसे अपने बोलते हैं ना health is a state of, health is a state of, वैसे ही homeostasis is a state of internal and physical chemical condition maintain by the living system. जैसे नॉर्मल फंक्शनिंग है, जो अपनी सेल की नॉर्मल फंक्शनिंग है वो किसके द्वारा मेंटेन की जाती है, हीमियोस्टेसिस के द्वारा। जैसे कि maintain body temperature, maintain fluid balance, वे किसके द्वारा किया जाता है, हीमियोस्टेसिस के द्वारा। हीमियोस्टेसिस का मतलब ही वो होता है फ्लूइड का बैलेंस। अब सेल के अंदर हीमियोस्टेसिस के अंदर डिस्टर्बेंस होगा तो सेल के अंदर क्या होगा, चेंजेस आना स्टार्ट हो जाएगा, मतलब कि सेल का डैमेज होना स्टार्टिंग हो जाएगी। देखो इसके अंदर दे रखा है डिस्टर्ब द नॉर्मल हीमियोस्टेसिस, किसकी वजह से, कोई भी स्टिमुलाई या पैथोलॉजिकल कंडीशन की वजह से। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं अपन इसकी ईटियोलॉजी, कौन-कौन से कारक हैं जिसकी वजह से सेल के अंदर क्या हो जाएंगे, चेंजेस होना स्टार्ट हो जाएंगे। देखो, the aetiology may be broadly injury by two type, by two major ways. First है जेनेटिक कोज, सेकंड है एक्वायर्ड कोज। जैसा कि मैंने आप सबको पहले दोनों चीज़ बताई हुई है, जो अपनी फर्स्ट क्लास थी उसके अंदर जेनेटिक कोज क्या होता है, एक्वायर्ड कोज क्या होता है। देखते हैं फर्स्ट है जेनेटिक कोज। जेनेटिक कोज होता है इंक्लूड वेरियस जेनेटिक डिसऑर्डर और डिजीज लाइक डाउन सिंड्रोम और टर्नर सिंड्रोम। वेरियस जेनेटिक डिजीज मैंने बता रखा है कि जेनेटिक कोज वो होगा वन पर्सन से जो उसके मतलब कि वन पर्सन से दूसरे पर्सन के अंदर चला जाए, यानी जैसे कि मेरे बच्चे हैं और मैं, मेरे में कोई डिजीज है और वो बाय the jeans के द्वारा मेरे ऑफ स्प्रिंग्स मेरे बच्चों में चली जा रही है, उसको क्या बोलेंगे अपन, जेनेटिक कॉजेज। इसके अंदर देखो दो कॉजेज हैं, एग्जाम्पल दे रखा है, एक तो डाउन सिंड्रोम और टर्नर सिंड्रोम, दोनों ही क्या है, क्रोमोसोमल, क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटी है। डाउन सिंड्रोम होता है वो जो कि डाउन सिंड्रोम होता है जिसके अंदर 21 क्रोमोसोम की क्या हो जाती है, एबनॉर्मलिटी हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है वो मेरे ऑफ स्प्रिंग्स मतलब कि वन पर्सन टू दूसरे पर्सन जाता है और किसको क्या करता है, अफेक्ट कर देता है। नेक्स्ट है टर्नर सिंड्रोम। टर्नर सिंड्रोम वो होता है सिर्फ और, और सिर्फ फीमेल्स को ही अफेक्ट करता है। जो इसके अंदर फीमेल्स है वो एक्स, एक्स क्रोमोसोम से ही एक्स एक मतलब कि एक एक्स क्रोमोसोम ही उसके अंदर होता है। ये दोनों क्या है, क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटी है। क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटी मतलब कि by the genes, by का जीन्स के द्वारा कोई डिजीज हो रही है वो किसके अंदर आएगा, जेनेटिक कॉजेज के अंदर। नेक्स्ट देखते हैं एक्वायर्ड कॉजेज। एक्वायर्ड कॉजेज मैंने बता रखा था आपको कि कौन-कौन से होते हैं। अब अपन यहाँ पे वहाँ उनको क्या है कि बिल्कुल क्लासीफाई करेंगे, एक एक कॉज को बाय the classify करने जा रहा हूँ मैं, ठीक है। फर्स्ट है acquired causes of cell injury can be further categorize, मतलब कि एक्वायर्ड मैंने बता ही रखा है किसी बाहरी वजह से, किसी बाहरी डिजीज मतलब कि बाहरी कंटेंट की वजह से जो सेल के अंदर चेंजेस हो रहा है वो किसके अंदर आएगा, एक्वायर्ड कॉजेज के अंदर, इसके अंदर आता है। फर्स्ट हाइपोक्सिया और इस्कीमिया। हाइपोक्सिया का मतलब होता है आप सबको पता हो, lack of the oxygen in the tissue, मतलब कि जो टिश्यू है उसके अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी और जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, सेल इंजरी हो जाएगा। दूसरा होता है इस्कीमिया। इसके अंदर क्या होता है, ऑक्सीजन और ब्लड फ्लो दोनों क्या हो जाता है, इंटरप्ट हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होती है, सेल के अंदर इंजरी हो जाती है। दूसरा देखते हैं अपन फिजिकल एजेंट। फिजिकल एजेंट जैसे कोई भी बाहरी, जैसे फ्रैक्चर हुआ, ट्रॉमा हुआ, उसकी वजह से सेल के अंदर क्या हो जाए, सेल का जो एक्सटर्नल और इंटरवल, इंटरनल एनवायरनमेंट और होमियोस्टेसिस, इन तीनों के अंदर क्या हो जाती है, एबनॉर्मलिटी हो जाती है।
थर्ड देखते हैं केमिकल एजेंट और ड्रग्स। केमिकल एजेंट जैसे एसिड बेस बैलेंस हुआ, एसिड की वजह से किसी पर देखते हो ना तुम मूवीज़ वगैरह में कि एसिड फेंक देते हैं, जिसकी वजह से उसके अंदर क्या हो जाती है, cellular injury हो जाती है, डेथ हो जाती है सेल का वगैरह वगैरह। नेक्स्ट है माइक्रोबियल एजेंट। माइक्रोबियल एजेंट वो होते हैं जो क्या करते हैं, डिजीज़ को कॉज करते हैं। नेक्स्ट है इम्यूनोलॉजिकल एजेंट। इम्यूनोलॉजिकल एजेंट या तो क्या हो, इम्यून सिस्टम वीक हो या इम्यून सिस्टम हाइपर एक्टिव हो, जिसकी वजह से क्या हो जाए, सेल के अंदर इंजरी हो जाए। वो किसके अंदर आएगा, इम्यूनोलॉजिकल एजेंट के अंदर। नेक्स्ट है न्यूट्रिशनल एग्रीमेंट। जो न्यूट्रिशन की या तो कमी हो जाए या ज़्यादा हो जाए, कमी होने पर भी होता है और ज़्यादा होने पर भी क्या होता है, सेल के अंदर चेंजेस होते हैं। नेक्स्ट है एजिंग। फिर उसके बाद में एजिंग मतलब कि जैसे जैसे एज बढ़ती जाएगी वैसे वैसे सेल का फंक्शनिंग क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। नेक्स्ट है साइकोजेनिक डिजीज। साइकोजेनिक डिजीज अभी अंदर अपन क्लासीफाई करेंगे। नेक्स्ट आता है इट्रोजेनिक फैक्टर। इट्रोजेनिक फैक्टर वो होते हैं जो किसी भी मेडिकल प्रैक्टिस की वजह से क्या किसी भी जैसे फिजिशियन हुआ, डॉक्टर हुआ, जिसकी वजह से कोई डिजीज हो रही है या सेल के अंदर चेंजेस आ रहे हैं, वो आते हैं इट्रोजेनिक फैक्टर के अंदर। नेक्स्ट देखते हैं idiopathic factor and disease. Idiopathic factor वो होते हैं जिसका अपने को अननोन, मतलब कि कुछ भी पता नहीं चलता कि उसकी वजह से क्या हो, अननोन होते हैं, जिससे सेल के अंदर चेंजेस आते हैं। वो किसके अंदर आएगा, इडियोपैथिक फैक्टर के अंदर। अब जो अपना फर्स्ट है वो देखते हैं हाइपोक्सिया एंड इस्कीमिया। देखो हाइपोक्सिया मैंने आप सबको अभी बताई है, lack of the oxygen in the tissue. जो टिश्यू है उसके अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। जैसे ही ऑक्सीजन की कमी होती है, ठीक है, ऑक्सीजन की कमी, जो नॉर्मल सेल को फंक्शनिंग करने के लिए क्या रिक्वायरमेंट होता है, ऑक्सीजन और न्यूट्रिशन। जैसे ही ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी तो सेल के अंदर क्या होगी, एबनॉर्मलिटी डेवलप हो जाएगी, क्योंकि सेल को क्या चाहिए, ऑक्सीजन। देखो इसके अंदर क्या हो रहा है, ऑक्सीजन की कमी हो रही है, मतलब कि ऑक्सीजन की कमी, सप्लाई तो कम हो रही है, लेकिन सेल को फंक्शनिंग करने के लिए क्या चाहिए, ऑक्सीजन। तो क्या हो रहा है, डिमांड बढ़ रहा है, इसकी वजह से क्या हो जाएगी, सेल के अंदर इंजरी हो जाएगी। देखते हैं all cells require oxygen to generate energy. ठीक है, आप सभी को पता है अगर ऑक्सीजन नहीं होगा तो सेल फंक्शनिंग नहीं करेगी, सेल फंक्शनिंग नहीं करेगी तो एनर्जी नहीं मिलेगी। देखो all cells require oxygen to generate energy and to perform metabolic function. अगर बॉडी के अंदर एनर्जी नहीं होगी तो क्या होगा, सॉरी, अगर सेल के अंदर एनर्जी नहीं होगी तो वो क्या कि मेटाबॉलिक फंक्शनिंग है वो क्या कर नहीं पाएगी, और जिसकी वजह से क्या हो जाएगी, सेल इंजरी हो जाएगी। Deficiency of oxygen result in failure to carry out the activity by the cell. जो नॉर्मल एक्टिविटी है सेल की वो क्या हो जाएगी, इंटरप्ट हो जाएगी और क्या होगी, इंजरी होना स्टार्ट हो जाएगी। Hypoxia is the most common cause of cell injury. जो सेल इंजरी का मोस्ट कॉमन कॉज है वो क्या है, हाइपोक्सिया।
ठीक है। नेक्स्ट आता है अपना फिजिकल एजेंट। अब फिजिकल एजेंट क्या होते हैं? फर्स्ट है मैकेनिकल फैक्टर। मैकेनिकल फैक्टर में क्या होगा? रोड एक्सीडेंट हो गया या कोई ट्रोमा हो गया जिसकी वजह से सेल के इंटरनल और एक्सटर्नल फंक्शंस के अंदर और हीमियोस्टेसिस, हीमियोस्टेसिस मतलब कि फ्लूइड बैलेंस के अंदर कोई चेंजेस आ रहा, आ गया हो, वही। फिर इसके अंदर बी देखते हैं thermal sorry thermal trauma. Thermal trauma heat और कोल्ड की वजह से, जैसे एक्सेसिव हीट या एक्सेसिव कोल्ड की वजह से अपन क्या हो जाए, सेल के अंदर चेंजेस हो जाए। नेक्स्ट आता है सी इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी की वजह से जो चेंजेस होते हैं वो भी किसके अंदर आएंगे, फिजिकल एजेंट के अंदर। नेक्स्ट आता है radiation. Radiation UV rays, ionizing आइडो सॉरी आयोनाइजिंग रेडिएशन, वो भी किसके अंदर आएगा, फिजिकल एजेंट के अंदर। ये आता है rapid changes in atmosphere pressure. जो अपना एटमॉस्फेयर है उसके अंदर रैपिड मतलब कि जल्दी जल्दी चेंजेस हो रहे हैं, मतलब कि अपनी सेल क्या है कि धीरे धीरे उस एटमॉस्फेयर के अकॉर्डिंग क्या होती है, मतलब कि अडॉप्ट करना स्टार्ट कर देती है। लेकिन बार बार एटमॉस्फेयर के अंदर चेंजेस होगा तो सेल के अंदर क्या होगी, अडॉप्टेशन के अंदर टाइम लगेगा और इसकी वजह से क्या हो जाएगा, इंजरी हो जाएगी। थर्ड आता है chemical and drugs. Chemical agents में आल्सो कॉज सेल इंजरी, जैसे कि कौन कौन सी केमिकल पॉइजनिंग, कोई भी पॉइजनिंग मतलब कि जहर, जहर खाने से पता है सबको बॉडी के अंदर चेंजेस आना स्टार्ट हो जाते हैं। या storage, strong acid base, strong acid और बेस, एसिड आपको पता है जिसका पीएच स्केल में सेवन से नीचे नीचे होता है, मतलब कि छः से सेवन तो क्या होगा न्यूट्रल, और छः से नीचे नीचे हो गया वो एसिडिक, और जो सात से ऊपर ऊपर हो गया मतलब कि आठ से लेकर बाकी फोर्टीन तक, एट से लेकर फोर्टीन तक का किसके अंदर हो गया, बेस के अंदर हो गया। इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड आप सब जानते हो, नॉर्मल अपन जो किसान है वो खेतों में यूज़ लेता है और अपन उसको क्या कर लेते हैं, खा जाते हैं, जो खाने की वजह से क्या हो गया, चेंजेस आना हो जाएगा, सेल डेथ स्टार्ट होना हो जाएगी, ठीक है। Oxygen at very high concentre high concentration, oxygen की क्या है डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई क्या है कम, उसकी वजह से भी क्या हो जाएगा, cellular changes. Therapeutic administration of drug, therapeutic का मतलब अगर है एक नॉर्मल लेवल तक, एक नॉर्मल लेवल तक, ठीक है, स्ट्रॉन्ग एसिड एंड बेस हो गया। नेक्स्ट देखते हैं माइक्रोबियल एजेंट। माइक्रोबियल एजेंट वो होते हैं, देखो देखते हैं इसके अंदर इंजरी बाय माइक्रोब्स। माइक्रोब्स वो हो गए जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गए, इंक्लूडिंग, अब उसके अंदर कौन कौन से हो सकते हैं, इन्फेक्शन हो सकता है, इन्फेक्शन हो गया, कोई बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया, फंगाई हो गया, प्रोटोजोआ हो गया एंड अदर पैरासाइट्स। वो क्या करते हैं, जैसे ही बॉडी के अंदर माइक्रोबियल एजेंट वो होते हैं, जैसे ही बॉडी के अंदर जाएँगे अपना प्रोडक्शन मतलब कि अपनी कॉलोनी को बढ़ाएँगे, कॉलोनी को बढ़ाकर जो सेल वगैरह या जो ऑर्गन है उसको क्या करेंगे, डिस्टर्बेंस करेंगे, जो उसके क्या होगा, चेंजेस होना स्टार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है इम्यूनोलॉजिकल एजेंट। इम्यूनोलॉजिकल एजेंट जो मतलब कि इम्यूनिटी प्रोटेक्शन, जैसे देखो immunity protect the host agent various infection but it may be it may also turn into lethal यानी harmful for cause cell injury. जैसे कई एजेंट का आपको एजेंट वो होता है जिसके अंदर क्या होगी, डिजीज कोज हो रही है, उसको अपन क्या बोलते हैं, होस्ट बोलते हैं। सॉरी, होस्ट वो होता है जिसके अंदर कोई डिजीज कोज हो रही है। देखो कई बार अपन क्या कि इम्यूनाइज करते हैं, वैक्सीन देते हैं, जिसकी वजह से क्या हो, जो डिजीज हो रही है वो क्योर हो जाए। लेकिन कई बार जो ये इन्फेक्शन, वो जो इम्यूनी इम्यूनाइजेशन करते हैं वो क्या हो जाए, कई बार लीथल हो जाता है, मतलब कि नॉर्मल की जगह कोई डोज अगर ऊपर नीचे हो जाए तो वो क्या होगा, अपने लिए हार्मफुल हो जाएगा और कोज क्या करेगा, कोज करेगा सेल इंजरी। एजिंग देखते हैं, एजिंग होता है cellular ageing leads to impaired ability of the cell to undergoes replication and repair and finally lead to cell death. देखो एजिंग, जैसे जैसे एजिंग बढ़ेगी वैसे वैसे सेल की एबिलिटी कम होती जाएगी, जो सेल का रिप्लेसमेंट होता है और रिपेयरमेंट होता है वो दोनों क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, जिसकी वजह से क्या हो जाएगी, सेल डेथ होना स्टार्ट हो जाएगी। साइकोजेनिक डिजीज, साइकोजेनिक डिजीज होती है there is no specific biochemical और मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस। जो साइकोलॉजिकल डिजीज है उसके अंदर ना तो कोई बायो, ना कोई बायोकेमिकल और ना कोई मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस होते हैं, बहुत ही कम देखने को मिलते हैं जो कि अपने को साइकोलॉजिकल डिजीज होती है। जैसे मेंटल डिजीज के अंदर बहुत ही कम सेलुलर चेंजेस देखने को मिलते हैं। बट देखो mental disease, but mental illness can lead to various organ disease. जो ये जो मेंटल इलनेस है वो कई बार क्या है कि अलग-अलग जो ऑर्गन है उनको अफेक्ट कर सकती है। जैसे disease such as liver damage कर सकती है, लंग कैंसर कर सकती है, पेप्टिक अल्सर और ईटीसी। नेक्स्ट है ईट्रोजेनिक फैक्टर। ईट्रोजेनिक फैक्टर मैंने आपको अभी बताया था, द सेल इंजरी. देखो the cell injury and cell death result from error in the judgement by the physician और मेडिकल प्रैक्टिशनर और error in diagnosis of patient forward effect of administration therapy. देखो इसके अंदर क्या हो जाता है, जैसे डॉक्टर क्या कई बार उसके अंदर एरर हो जाता है जजमेंट लेने में, वो क्लासीफाई नहीं कर पाता कि क्या जजमेंट लूँ और क्या नहीं, और वो गलत चीज़ दे देता है। जैसे कई बार अपन देखते हैं कि कोई मेडिसिन इंट्रोड्यूस कर रहे हैं और मेडिसिन इंट्रोड्यूस करते हैं कोई एलर्जिक रिएक्शन हो जाती है, एलर्जिक रिएक्शन हो जाएगी तो वो उसके अंदर क्या होगा, जैसे ही एलर्जिक रिएक्शन होगी तो सेल के अंदर क्या होगा, चेंजेस आना स्टार्ट हो जाएगा और वो क्या करेगा, सेल को डेथ भी कर जाता है। कई बार एलर्जी डेथ भी हो जाती है, एलर्जी की वजह से क्या हो जाती है, डेथ भी हो जाती है। तो इसका ईट्रोजेनिक फैक्टर वो होगा, ईट्रोजेनिक फैक्टर वो होता है जो किसी भी बाय the medical practitioner के द्वारा किसी भी ह्यूमन के अंदर डिजीज कोज हो रही है या सेल डेथ हो रही है, वो किसके अंदर आएगा, ईट्रोजेनिक फैक्टर के अंदर आएगा। नेक्स्ट आता है इडियोपैथिक फैक्टर या disease. Idiopathic means disease unknown, उसका कोज अपने को पता ही नहीं हो रहा कि डिजीज किस वजह से हो रही है, वो किसके अंदर आएगा, ईट्रोजेनिक फैक्टर्स के अंदर। इडियोपैथिक, इडियोपैथिक के अंदर आएगा अननोन की वजह से। Idiopathic means disease of unknown cause, उसका अपने को कॉज नहीं पता, means disease is which exact cause of disease is undetermined, मतलब कि जो एग्जैक्ट कॉज है कि डिजीज किसकी वजह से हो रही है उसका कॉज अब तक अपने को पता नहीं है। जैसे कि एग्जाम्पल हाइपरटेंशन, ठीक है। अब देखते हैं various form of cellular response of cell injury. जो सेल इंजरी होती है उसके अंदर कौन-कौन सी फॉर्म होती है, देखो पहले ये नॉर्मली समझ लो, फिर अपन इसके बाद में डायग्राम से समझेंगे, इजीली समझने की कोशिश करेंगे। देखते हैं first, there is functional damage. जैसे ही कोई सेल के अंदर फंक्शनल डैमेज होगा, द सेल में अडॉप्ट द चेंजेज. जैसे कोई भी केमिकल एजेंट हुआ या कोई भी, कोई भी इटियोलॉजिकल फैक्टर हुआ जिसकी वजह से क्या हो गई, सेल के अंदर डेथ हो गई, मतलब कि सेल के अंदर इंजरी हो गई। अब वो क्या करेगी, उसको अडॉप्ट, मतलब कि उसके अकॉर्डिंग होने की कोशिश करेगी। टू the, देखो the cell may adopt to the changes. अब वो सेल क्या करेगी, वो चेंजेस हो रहे हैं उनको अडॉप्ट करने की कोशिश करेगी। Which express morphological and reverse back, morphology and reverse back to normal after the stress is remove. जैसे ही देखो किसी भी सेल के ऊपर कोई भी स्ट्रेस पड़ता है तो वो क्या कर देगी, अटोप, मतलब कि जैसे ही कोई भी स्ट्रेस मतलब कि पैथोलॉजिकल कंडीशन सेल के ऊपर आएगी वो क्या करेगी, उसको अडॉप्ट करने का काम करेगी और मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस होना स्टार्ट हो जाएगा। अब जैसे ही वो स्ट्रेस, मतलब कि जैसे ही वो स्ट्रेस या पैथोलॉजिकल कंडीशन क्योर हो जाती है तो वो धीरे-धीरे अपनी जो नॉर्मल फंक्शनिंग है उसके अंदर आना स्टार्ट हो जाएगी। उसको अपन बोलते हैं सेलुलर अडेप्टेशन। जैसे ही कोई पैथोलॉजिकल कंडीशन किसी भी सेल के ऊपर गिरेगी, मतलब कि होगा, जैसे ही कोई भी पैथोलॉजिकल कंडीशन सेल के अंदर होगा वो क्या आएगी, चेंजेज, मॉर्फोलॉजिकल चेंजेज स्टार्ट कर देगी और वो उसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगी, अडॉप्ट हो जाएगी। लेकिन जैसे ही वो पैथोलॉजिकल कंडीशन ट्रीट हो जाएगा, मतलब कि जैसे ही वो ट्रीट होना स्टार्ट करेगा तो वो स्ट्रेस जो गिरा हुआ है, जो पैथोलॉजिकल कंडीशन है, वो चेंजेज स्टार्ट हो जाएगी और सेल क्या आ जाएगी, अपने नॉर्मल फंक्शनिंग के अंदर आ जाएगी। नेक्स्ट है सेकंड देखते हैं, when the stress is mild to moderate, मतलब कि उसके अंदर तो बहुत ही कम था लेकिन इसके अंदर mild to moderate affect the reversible cell injury is seeing in any and many persistent in the cell, evidence of cell injury at cellular level, subcellular changes और मेटाबॉलिक चेंजेस या इंट्रासेलुलर एक्यूमुलेशन। अभी इसको अपन नेक्स्ट जो है डायग्राम उसके अंदर क्लासीफाई करेंगे। थर्ड देखते हैं, when persistent and reverse cell to stress is present, present cell injury is reversible lead to cell death। मतलब कि जो स्ट्रेसर था वो परसिस्टेंट, मतलब कि रेगुलर ही वो सेल के ऊपर बना हुआ है, तो वो क्या करेगा, सेल डेथ कॉज कर देगा। अब देखते हैं अपन डायग्राम की, ओह डायग्राम से, ठीक है, देखो इसके अंदर देखते हैं अपन, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे दे रखा है ये नॉर्मल सेल है, ये क्या है, नॉर्मल सेल है। अब नॉर्मल सेल के अंदर, नॉर्मल सेल है, इसके अंदर क्या अल्ट्रेशन क्या हो जाए, कोई भी अल्ट्रेशन आ जाए, ये देखो अल्ट्रेशन, और जिसकी वजह से क्या हो जाए, सेल डैमेज हो जाए। अल्ट्रेशन मतलब कि बहुत ही कम, और उसके अंदर क्या आना हो जाएगा, चेंजेज आना स्टार्ट हो जाएगा। उसके अंदर आएगा सबसे पहले अडप्टेशन। जैसे ही अडप्टेशन मतलब कि वो उसके अकॉर्डिंग हो जाएगी सेल, जैसे ही कोई अल्ट्रेशन आया, अल्ट्रेशन आते ही सेल के अंदर क्या होगा, चेंजेज स्टार्ट होना स्टार्ट हो गया। अब जैसे ही चेंजेज स्टार्ट हो गया तो वो सेल उसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगी, अडॉप्ट हो जाएगी। देखते हैं इसके अंदर एट्रोपी। एट्रोपी का मतलब होता है डिक्रीज इन द साइज, जो सेल की जो नॉर्मल साइज है, जैसे कि यहाँ पे देखो जो ये नॉर्मल, जैसे ही ये नॉर्मल सेल है, अब उसके अंदर कोई भी चेंजेस आएगा, जैसे ही चेंजेस आएगा तो वो अपने एक्सटर्नल और इंटरनल एनवायरनमेंट के चेंजेज करना स्टार्ट कर देगी। जैसे ही चेंजेज स्टार्ट करेगी वो क्या है कि एक शेप एंड साइज डेवलप कर लेगी, उसको बोलते हैं अपन अडेप्टेशन। अब अडेप्टेशन के अंदर क्या होता है, एट्रोपी होती है। एट्रोपी ये नॉर्मल सेल है, क्या है, नॉर्मल सेल, यहाँ पे है नॉर्मल सेल। अब एट्रोपी का मतलब होता है जो ये नॉर्मल सेल है उसकी साइज के अंदर क्या हो जाए, कमी हो जाए, साइज क्या हो जाए, डिक्रीज हो जाए। वो किसके अंदर आएगी, नॉर्मल सॉरी एट्रोपी के अंदर। क्या वो किसके अंदर आएगी, एट्रोपी के अंदर। कोई भी जो उसके अंदर चेंजेज आ जाएंगे।
नेक्स्ट देखते हैं हाइपर हाइपरप्लेजिया। हाइपरप्लेजिया का मतलब होता है जो सेल की size increase in the number of cell, जो सेल के नंबर हैं उसके अंदर क्या हो जाए, इंक्रीजमेंट हो जाए, उसको अंदर किस किसके लिए लेंगे अपन, हाइपरप्लेजिया के अंदर। जैसे कि मैं अब बताऊं, जैसे ये नॉर्मल सेल है एक, ठीक है, इसके अंदर एक ये है, ये एक, ठीक, ये उसकी क्या है, नंबर है। अब इसके अंदर नॉर्मल सेल के अंदर ये हो गया, अब ये बड़ी हो गई सेल, और इसके जो ये नंबर हैं वो क्या आ गए, बढ़ गए। वो किसके अंदर आएगा, हाइपरप्लेजिया के अंदर। हाइपरप्लेजिया का मतलब जो नंबर ऑफ सेल है वो क्या हो जाए, इंक्रीजमेंट हो जाए, ये तो है हाइपरप्लेजिया, ठीक है। हाइपरट्रोफी, हाइपरट्रोफी मतलब कि जो सेल की साइज, ये नॉर्मल साइज है और उससे भी ज़्यादा साइज हो जाए, बहुत बड़ी साइज की हो जाए, उसको अपन किसके अंदर लेंगे, हाइपरट्रोफी के अंदर। मेटाप्लेजिया होता है एक जगह से दूसरी जगह सेल का क्या हो जाना, ट्रांसफ़र हो जाना, वो होता है मेटाप्लेजिया। अब फिर उसके बाद में आता है डिस्प्लेजिया। डिस्प्लेजिया का मतलब कि abnormal excessive growth, abnormal excessive growth हो जाए, एक जगह से दूसरी जगह जाकर दूसरी से तीसरी जगह जाना, ये किसके अंदर आएगा, डिस्प्लेजिया के अंदर। अब देखते हैं इसके अंदर आखिर में आता है स्ट्रेस रिमूव। जैसे ही देखो फर्स्ट यहाँ पे है, बता रखा है आपको, ये यहाँ अल्ट्रेशन, जैसे ही इसके ऊपर कोई स्ट्रेस पड़ेगा तो सेल के अंदर ये चेंजेस आना स्टार्ट हो जाएंगे। अब जैसे ही इसके अंदर जो ये स्ट्रेस है वो रिमूव हो जाएगा, मतलब कि जो कमी थी सेल के अंदर वो जैसे ही कंप्लीट हो जाएगी तो वो किसके अंदर हो जाएगी, वापस नॉर्मल सेल के अंदर रिटर्न हो जाएगी, ठीक है। अब देखते हैं जो अभी आप मैंने अभी बताया था ना वो वाला सिस्टम है, वही चल रहा है। अब इसके अंदर हो गया माइल्ड टू मॉडरेट स्ट्रेस, मतलब कि सेल की जो पैथोलॉजिकल कंडीशन है वो माइल्ड टू मॉडरेट के अंदर आ गई, ठीक है। पहले तो इंजरी हो गई लेकिन दोबारा इंजरी हो रही है और वो किससे, किस कंडीशन में हो रही है, माइल्ड टू मॉडरेट कंडीशन के अंदर। वो किसके अंदर आ जाएगा, इरिवर्सिबल सेल इंजरी के अंदर। इसके अंदर जो है सब सेलुलर अल्ट्रेशन, जो सेल के हैं जो सेलुलर मतलब कि फंक्शन है वो क्या हो जाएंगे, अल्ट्रेशन हो जाएंगे, इंट्रासेलुलर एक्यूमुलेशन हो जाएगा और डीजनरेशन। डीजनरेशन मतलब कि सेल क्या होगी, टूटेगी और मॉडल रीमॉडलिंग स्टार्ट कर देगी। रीमॉडलिंग मतलब कि रिपेयरमेंट एंड हीलिंग स्टार्ट करना शुरू कर देगी। थर्ड होता है, थर्ड आता है severe and persistent ये रहा सीवियर एंड परसिस्टेंट, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा पैथोलॉजिकल कंडीशन हो जाए। देखो पहली हुई बहुत कम, फिर हुआ माइल्ड टू मॉडरेट, वो किसके अंदर आया, वो किसके अंदर आया, रिवर्सिबल चेंजेस के अंदर। अब माइल्ड टू मॉडरेट होने के बाद सेल के अंदर फिर से कोई पैथोलॉजिकल कंडीशन आ जाती है, वो किसके अंदर आएगी, irreversible cell injury. Irreversible cell injury lead करेगी सेल डेथ को। किसको लीड करेगी, सेल डेथ को। अब देखते हैं किस प्रकार से सेल डेथ होती है, देखते हैं। देखो ये है नॉर्मल सेल, क्या है ये नॉर्मल सेल है। अब इसके अंदर कोई भी स्ट्रेस आएगा, स्ट्रेस आएगा वो क्या कर देगा, अडेप्टेशन स्टार्ट कर देगा। अडेप्टेशन मैंने आपको बताया कि वो उसके अकॉर्डिंग फंक्शनिंग स्टार्ट कर देगी, सेल उसके अकॉर्डिंग फंक्शनिंग स्टार्ट कर देगी। लेकिन इन इनएबिलिटी टू अडेप्ट, अगर वो उसके अकॉर्डिंग फंक्शनिंग स्टार्ट नहीं कर देती है तो वो क्या लीड करेगी, सेल इंजरी। क्या लीड करेगी, सेल इंजरी लीड करेगी। अब देखो जैसे ही अब जो यहाँ पे क्या हुआ, सेलुलर स्ट्रेशन, जो नॉर्मल सेल थी उसके अंदर पहले कोई स्ट्रेस आया, कोई पैथोलॉजिकल कंडीशन हो आई, अब वो उसके क्या हो गई, अडेप्ट हो गई, अडेप्ट हो गई और बिना मतलब कि अडेप्टेशन उसके अकॉर्डिंग फंक्शनिंग स्टार्ट कर देगी। अगर वो उसके अकॉर्डिंग फंक्शनिंग स्टार्ट नहीं करती है तो वो किसके अंदर आ जाती है, cellular injury के अंदर। अब cellular injury के अंदर जो भी उसके अंदर जो आए, मतलब कि अडेप्टेशन आया, जो भी उसका अडेप्टेशन आया या कोई भी पैथोलॉजिकल कंडीशन आई, वो क्या हो जाती है, धीरे धीरे ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी। अडेप्टेशन में के अंदर क्या हो जाती है, जो ऑक्सीजन की सप्लाई है, देखो अडेप्टेशन के अंदर वो होता है, अडेप्टेशन के अंदर जो ऑक्सीजन की सप्लाई है वो तो क्या हो जाती है कम, और डिमांड क्या हो जाती है ज़्यादा। ठीक है, अडेप्टेशन के अंदर क्या हो जाएगी, ऑक्सीजन की सप्लाई तो हो जाएगी कम और डिमांड हो जाएगी ज़्यादा। जो नॉर्मल सेल है वो तो फंक्शनिंग करने के लिए उसको एडिक्वेट मात्रा में ऑक्सीजन तो चाहिए, लेकिन सप्लाई कम हो रही है, सप्लाई जैसे ही कम होगी तो उसको फंक्शनिंग करने के लिए क्या हो जाएगी, डिमांड बढ़ जाएगी। अब वो डिमांड बढ़ जाएगी और जो अडेप्टेशन हुआ वो क्या हुआ, inability to adapt, inability to adapt, वो उसको क्या नहीं कर पाया, अडेप्ट नहीं कर पाया, और क्या हो जाएगी, सेल इंजरी। अब जैसे जैसे धीरे धीरे सेल के अंदर डिमांड कम होती जा रही है और सप्लाई बढ़ती जा रही है, जो ऑक्सीजन की डिमांड जो बढ़ सॉरी कम होती जा रही है और सप्लाई बढ़ती जा रही है, मतलब कि जो पैथोलॉजिकल कंडीशन है वो ट्रीट होने स्टार्ट हो रही है। अगर वो ट्रीट हो जाती है, जो स्ट्रेसर जा जो पैथोलॉजिकल कंडीशन थी वो क्या हो जाती है, रिमूव, जो पैथोलॉजिकल कंडीशन है वो क्या हो रही है, यहाँ पे रिमूव हो गई। ये देखो जो पैथोलॉजिकल कंडीशन है वो रिमूव हो गई, जिसमें क्या हो जाएगी, नॉर्मल सेल हो जाएगी। वो क्या हो जाएगी, वापस से अपनी जो रिवर्ट पोजीशन थी उसके अंदर आ जाएगी, नॉर्मल सेल के अंदर आ जाएगी। ठीक है, अब जैसे ही यहाँ तक हो गया, अब एक और कंडीशन आती है, जे सारा सिस्टम हुआ ये क्या, सेल के अंदर फंक्शनिंग हुई, नॉर्मल फंक्शनिंग, कोई स्ट्रेस आ गया, अडेप्टेशन हुआ, वो उसको अडेप्ट नहीं कर पाई और सेल इंजरी हो गई। सेल इंजरी होने के बाद में और भी ज़्यादा माइल्ड टू मॉडरेट इंजरी होगी, वो किसके अंदर आएगी, इरिवर्सिबल सेल के अंदर आएगी, इरिवर्सिबल सेल इंजरी के अंदर आएगी। ठीक है, इरिवर्सिबल सेल इंजरी। अब उसके बाद में इरिवर्सिबल सेल इंजरी के अंदर cellular changes, sub cellular changes, degeneration, degeneration मतलब कि रिमॉडलिंग वगैरह, सेल का टूटना और नई सेल में बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो वो किसके अंदर आएगा, healing and repairment. Healing and repairment किसको लीड करेगी, नॉर्मल सेल को लीड करेगी। उसके बाद में देखते हैं थर्ड कंडीशन होती है, उसके जो मैंने थर्ड कंडीशन बताई थी परसिस्टेंट, अगर वो जो कंडीशन है परसिस्टेंट मतलब कि रेगुलरिटी वहीं पे है, बनी रहेगी, तो वो किसको लीड करेगा, इरिवर्सिबल सेल इंजरी को। वो किसको लीड करेगा, इरिवर्सिबल सेल इंजरी को। इरिवर्सिबल सेल इंजरी के अंदर दो कंडीशन होती है, एक तो नेक्रोसिस और एक अटप-, अपोप्टोसिस। अपोप्टोसिस और नेक्रोसिस, ये दोनों किसको लीड करेंगे, सेल डेथ को। ये दोनों ही एक अलग-अलग टॉपिक है, नेक्रोसिस और अटोप-, अपोप्टोसिस। नेक्रोसिस और अपोप्टोसिस वो आपको मैं नेक्स्ट टॉपिक के अंदर बता दूंगा, और वो लीड करेंगे क्या, सेल डेथ। ठीक है, अब इसके बाद में देखते हैं जो सेल के अंदर चेंजेज स्टार्ट होते हैं कि किस प्रकार के अंदर सेल के अंदर चेंजेज होते हैं, वो हाइपरट्रोफी, हाइपर, हाइपरप्लेजिया या एट्रोपी, मेटाप्लेजिया, वो सब इसके अंदर अपन देखते हैं। देखो ये क्या है, नॉर्मल सेल। ये क्या है, नॉर्मल सेल। अब इसके अंदर कोई भी स्ट्रेसर या पैथोलॉजिकल कंडीशन आई और वो उसके अकॉर्डिंग डेवलप हो गई। ठीक है, अगर डेवलप होने के बाद में उसके इंट्रासेलुलर, इंटरनल और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के अंदर कोई भी चेंजेज आ रहा है, या तो उसकी साइज कम हो जाएगी। जैसे साइज कम होगी, मैंने बताया, देखो एट्रोफी के अंदर क्या होगा, साइज के अंदर कमी हो जाएगी। ये नॉर्मल सेल है, ये नॉर्मल सेल है, इसके अंदर अडेप्टेशन हुआ और वो धीरे धीरे क्या हो गई, मतलब कि उस, जो उसकी साइज है, नॉर्मल सेल की साइज क्या हो गई, रिड्यूस होना स्टार्ट हो गई। देखो यहाँ पर सेल कैसी थी और यहाँ पर कैसी हो गई और यहाँ पर कैसी हो गई, मतलब कि इसकी जो पूरी जो सेल की स्ट्रक्चर है वो क्या हो गई, धीरे धीरे स्टार्ट, मतलब कि साइज है वो रिड्यूस होना हो गई। तो वो किसके अंदर आएगा, एट्रोफी के अंदर आएगा। नेक्स्ट होता है जस्ट इसके अपोजिट हाइपरट्रोफी। हाइपरट्रोफी नॉर्मल सेल है, ये जो मैंने बता ही रखा है नॉर्मल सेल। अब जो नॉर्मल सेल के अंदर एक्सेसिव ग्रोथ, जो साइज है, साइज है वो इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाए, जो सेल की साइज है वो बढ़ना स्टार्ट हो जाए, वो किसके अंदर आएगा? हाइपरट्रॉफी के अंदर। यहाँ पर नॉर्मल सेल हुई, ठीक है, ये नॉर्मल सेल है। अब इसके अंदर चेंजेस होगा, वो धीरे धीरे अपनी साइज़ को फिर बढ़ाती जाएगी। ये देखो यहाँ से यहाँ कितनी बढ़ गई, फिर ये आखिर में जाकर बहुत ही ज़्यादा मतलब कि साइज़ को बढ़ा लेगी, तो वो किसको अंदर आएगा? हाइपरट्रॉफी के अंदर आएगा। नेक्स्ट देखते हैं, वही नॉर्मल सेल है। नॉर्मल सेल के अंदर जो नंबर है वो इंक्रीज हो जाए, जो नॉर्मल सेल के अंदर क्या है, जो नंबर इंक्रीज हो जाए, वो किसके अंदर आएगा? हाइपरप्लेजिया के अंदर। जो यहाँ पर सेल के नंबर हैं वो क्या हो रहे हैं, धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं और वो क्या लीड कर रहे हैं, हाइपरप्लेजिया। ये है हाइपरप्लेजिया। नेक्स्ट देखते हैं मेटाप्लेजिया। मेटाप्लेजिया ये एक जगह से क्या दूसरी जगह ट्रांसफ़र होता है, उसको अपन क्या बोलते हैं, मेटाप्लेजिया। ठीक है, आज की अपन की क्लास यहीं पे ख़त्म होती है।